Hello Friends, आप सभी का स्वागत है Friends, आप सभी कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे और अपने एक्जाम का जो प्रिपरेशन है अच्छी प्रकार से कर रहे होंगे Friends, आप सभी के लिए 10 Most Important Selected Question लिया है इसमें जितने भी question लिया है आपके previous year exam में ये सभी question कई बार repeated हो चुके हैं जो आपके आने वाले exam के लिए ये question बहुत ज़्यादर important साबित होगा तो friends चलिए start करते हैं तो friends आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करें तो आज आपका जो first question है कि बुद्ध ने सरवादी उपदेश कहा दिये थे तो friends इस प्रश्ट का जो चार आपसंद आपके सामने हैं फर्श्ट आपसंद है वैशाली सिकेंड आपसंद है स्रावस्ति थर्ड आपसंद है कौशाम भी और fourth आपसंद है राजगी तो friends जिस प्रश्ट का answer आपको पता हो उस प्रश्ट का answer कमेंट बाक्स में आप जरूर लिखें और वीडियो के लाश्ट में ये भी बताएं कि आपके दस question में से कितनी question का answer correct हुआ तो friends इस प्रश्ट का जो right answer होगा B होगा स्रावस्ति तो बुद्ध ने सरवाधिप उप्देश स्रावस्ति में दिया था चलिए next question को देखते हैं आपका next question है कि दुरुबिन का अविस्कार किसने किया था इस प्रश्ट का भी चार आप सन आपके सामने है फर्स्ट है गैलेलियो सेकेंड है गुटेनबर्ग ठर्ड है एडिसन और फूर्थ है ग्रहम बेल इस प्रश्ट का right answer बताएं इस प्रश्ट का जो आपका right answer होगा A होगा गैलेलियो तो फ्रेंस जो दूर्बीन का अविसकार है गैलेलियो ने किया था चलिए next question को देखता है आपका next question है कि दूद का pH मान कितना होता है फ्रेंस आपको बताना है कि जो दूद है दूद का जो pH मान होता है कितना होता है तो इस प्रस्ट का जो आपका right answer होगा B होगा दूद का जो pH मान होता है 6 दसमलो 6 होता है चलिए next question को देखते हैं आपका next question है कि सुयबीन में protein का प्रतिशत होता है Friends आपको बताना है कि सुयबीन में protein का प्रतिशत कितना होता है यह question very very important है आपकी exam में कई बार यह repeated हो चुके है तो Friends इस प्रस्ट का जो आपका right answer होगा A होगा 42 प्रतिशत तो Friends जो सुयबीन होता है उसमें protein की जो मात्रा होती है 42 प्रतिशत होती है चलिए next question को देखते हैं आपका next question है कि प्रतिवी पर सबसे अधिक मात्रा में पाये जाने वाला तत्त है Friends इस प्रस्ट का चार option आपके सामने है फर्स्ट है oxygen, सेकेंड है silicon, ठर्ड है aluminum, और फोर्थ है loha तो Friends इस प्रस्ट का जो right answer होगा A होगा लेकिन यही question आपसे पूचता, कुछता है न दोनों प्रस्ट का जो अंतर है उसको आप ध्यान दीजेगा चलिए next question के देखते हैं आपका next question है कि कुची पूड़ी किस राजी की निर्थ शैली है इस प्रश का भी आपके सामने चार आपसन है फर्स्ट है केरल, सिकेंड है आंधर परदेश, ठर्द है टमिलाडू और फौर्थ है करनाटर इस प्रश का right answer friends आपका होगा आंधर परदेश यारे कि इस प्रश का right answer भी होगा कि कुची पूड़ी आंधर परदेश की निर्थ शैली है चलिए next question के देखते हैं आपका next question है कि काजी रंगा उद्यान किस लिए जाना जाता है तो friends आपको बताना है यहाँ पर कि काजी रंगा जो उद्यान है किस लिए जाना जाता है तो इस प्रश के जो आपका right answer होगा A. गैंडा तो काजी रंगा जो उद्यान है गैंडा के लिए जाना जाता है चलिए next question के देखते हैं आपका next question है कि मंत्री मंडल की बैठक की अध्यचता कौन करता है इस प्रश्च का भी आपके सामने चार आपसन है फर्स्ट है राष्टपती सिकेंड है उपराष्टपती ठर्ड है लोकसपा अध्यच और फौर्थ है प्रधान मंत्री इस प्रश्च का right answer पता है friends तो इस प्र आपका next question है कि साराज पाटी की अस्थापना कब होई थी friends आपको बताना है कि साराज पार्टी की अस्थापना कब होई थी इस प्रश्च का आपके सामने चार आपसन है फर्स्ट है 1919 में origin सुबीश में थर्ड है 1922 में और फॉर्थ है 1923 में इस प्रश्ट का जो राइट एंसर आपका होगा 1923 इस प्रश्ट का राइट एंसर आपका D होगा कि स्वाराज पार्टी की जो अस्थापना हुई थी 1923 में होती चलें next question को देखते हैं आपका next question है कि शेहर सा सूरी का मगबरक कहां इस्तित है फ्रेंच आपको बताना है कि श प्रश्ट का जो आपका राइट एंसर होगा सासा राम होगा इस प्रश्ट का राइट एंसर सी होगा सेरसा सूरी का जो मगबरा है सासा राम में इस्तित है तो फ्रेंच आपका यहां पर 10 most important selected question complete होते हैं आप comment box में जरूर बताएं कि आपका 10 question में से कितने question का इंसर correct हुआ तो फ्रेंच आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें थांक्स फार वाचे